मुंबाई के दैसर के एक बियर सॉप में कुछ अस्थानिय लड़को द्वारा की गई मार पीट का बड़ी ही तेजी से वाइडल हो रहा है विडियो में दिख रहा है कि कुछ लड़के बियर सॉप के अंदर गाली गलोच और मार पीट करते नजर आ रहे हैं मामले की गंभीरता को देखते हुए हमारी टीम ने इस वीडियो की जांच परताल की तो आईए आपको दिखाते हैं इस वीडियो का पूरा सज यह वाइरल हो रहा वीडियो रवीवार 27 मई का है आखिर क्यों हुआ यह जगड़ा आखिर इस जगड़े की वज़य क्या थी रोहन पावडे का बियर सौप पर काम करने वाले कुमार यादो और बिनो दियादो से किसी बात को लेकर पहस छिड़ गई कुछी समय में यह बहस मारपीड में तबदिल हो गई इस मार्पीड में बियर शॉप पर काम करने वाले कुमार यादो, बीनो दियादो, राजेश यादो और नरिश ने मिलकर रोहन पावड़े के उपर जानलेवा हमला बोल दिया जिसमें रोहन पावड़े गंभीर रूप से जख्मी हो गया गंभीर अवस्ता में रोहन पावडे को सतादी अस्पताल में ICU वाड में भरती कराया गया आरोप भई की ICU में भरती होने के बाद भी पुलिस ने बियर सॉप पर काम करने वाले लड़कों की खिलाब कोई कारवाई नहीं की जिसे नाराज रोहन पावडे के दोस्तों ने सलक पर बैट कर आंदोलन भी किया इस आंदोलन में रोहन पावडे के दोस्तों ने आरोपियों के खिलाब सक से सक कारवाई की मांगी लेकिन पुलिस प्रसासन से नाराज रोहन पावडी के दोस्त रभीवार 27 जुलाई को बियर सॉप पर काम करने वाले लोगों से बात करने की कोशिश की लेकिन यह मामला एक बार फिर मार्ट पीट में तब्दील हो गया हाला कि बात में मामला बिगरता देख पुलिस ने मार्ट पीट में सामिल कुमार यादो समय चारो आरोपियों के खिलाब आईपीसी की धारा 324 के तहट मामला दर्ज कर लिया अब सवाल यह है कि आखिर पुलिस इस मामले में इतनी लिया परवाही क्यों बरत रही थी बियर साउप मालिक के पास बियर बेचने का लाइसेंस होता है तो आखिर बियर साउप को दारू खाने में क्यों तबदिल किया गया था इतना बड़ा कार नामा आखिर किस भरोसे पर चल रहा था